हेलो फ्रेंद्स कैसे हो आप सब लोग आप सबी का स्वागत है वैजी पंच में तो आज मैं व्लोग स्टार्ट कर रहा हूं नीचे पार्किंग से क्योंकि आज मेरा डायलेसिस डे है तो बस मैं अभी डायलेसिस के लिए जा रहा हूं कैप को बुक कर लिया है होप सो कैप आ जाए क्योंकि जब इतने पास में जाना होता है वो लोग ड्रॉप लोके से पूछते हैं बहुत पार कैंसल कर देते हैं तो अभी 10.30 हो रहा है और जो आज मैं लंच लेके जा रहा हूं उसका रेसिपी मैंने सूट कर लिया है रेसिपी कुछ खास नहीं है सिफ थोड़ा सा चोटा सा वीडियो है जो आगे आपको डिख जाएगा वैसे आप लोगों को एक बार शेयर करनी है आप लोगों से कि आज मेरा फाइनली फेवरिट मौसम आ गया है है अज सुबर से बारिस हो रही है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है काफी अच्छा वैडर हो रहा ह आपको कौन सा वैडर अच्छा लगता है प्लीज कॉमेंट करके जिरूर बताएं और आज एक छोटा सा फूड रिव्यू है लेकिन वो फूड रिव्यू हम लेंगे भारत की जन्ता से देखीगा कैसे लेते हैं दोस्तों मैं अपने ओफिस में जहांते हो सकता है अपना लच खुट घर से बना कर ले जाता हूं तो आज यहां पे मैं बना रहा हूं पास्टा मैं मैं मैगी और पास्टा में पास्टा को हेल्दी मानता हूं पास्टा ही यूज करता हूं मैगी मैं बहुत कम यूज करता और जो इसका ये पाउडर है, मसाला पाउडर, वो मैंने सिर्फ हाफ टी स्पूनी यूज किया, पूरा नहीं यूज किया, क्योंकि मुझे ज्यादा मसाला पसंद नहीं है, तो बस इसे मैं ऐसे ही रखूंगा, पास्ता बन चुका है, इसे थोड़ा ठंदा कर लूँगा, फि इसकी देखा था मार्केट में, तो मेरे लिए न्यू फ्लेवर है, 40 रूपिस का पैकेट है, 100 ग्राम से इसका वेट है, तो आज हम इसे थोड़ा अलग तरीके से रिव्यू करेंगे, आप वीडियो एंटक देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसे हम किस तर से रिव पिक नहीं लिए है, वैसे मैं इंस्टाग्राम के लिए पिक लेटा जा रहा हूं, लेकिन एक महिने से मैंने कुछ भी पोस्ट नहीं किया है, तो कल तो मेरा ओफिस नहीं है, घर पर ही रहना है, तो कल इंस्टाग्राम के फेस्बुक के पोस्ट अपडेट करने हैं, यूट बाइट में थोड़ा बटर का टेस्ट आया है थोड़ा सॉल्टी है थोड़ा सा स्वीट है ऐसा मिक्स है प्योर स्वीट नहीं है जैसे कि दूसरे क्रीम बिस्कित होती है तो चीज के का टेस्ट है लेकिन चीज के बिस्कित के साथ मुझे इतना अच्छा नहीं लगा तो मैं तो नहीं अपने लिए नहीन लेने वाला ये बिस्कित दोबारा मुझे ये वाला बिस्कित इतना अच्छा नहीं luck लेकिन देखते हैं कितने जादतर यही होता है केव वाले भाईया ड्रोप रोकेसिन पूछते हैं और जब उनको पता चलता है कि विदिन 2-3 किलोमेटर सी जाना है तो जादतर वो कैंसल कर देते हैं और मैं इसी तरह फिर से बुक करता रहता हूं और हमारे सुसाइटी में पार्किंग भी फुल्थी नहीं तो हम रिवर्स करके जा सकते थे लेकिन पार्किंग फुल्थी इस वज़े से ड्राइवर भाईया को पूरा राउंड लेकी जाना पर रहा है आप लोग जाती है हमारे सुसाइटी में एक ही रस्ता है आने हो जाने क सब्सक्राइज इन होस्पिटल न्यू वेइंग मसीन अप बटाएज आपको बिस्कित कैसा लगा बिस्कित बहुत अच्छा है स्वीट है थोड़ा कम है मकर रहत कलिया अच्छा है ओकी थैंक्यू आपका नाम सुरेश कोटक थैंक्यू भया दोस्तों मेरे फ्रेंड से मिलिये इनका नाम है मीनास तो भही आप रियल रिवीव देना क्यूंकि ये बिस्कित मैंने नहीं बनाएं बिरतानिया नहीं बनाएं बताएज कैसा लगा आपको बहुत अच्छा लगा बिस्कित थीक है थीक है थैंक्यू खृफं से षीक है बिसकित भी अच्छा है मैं और नवेंडो दिया पाल限 जैन्यू आता दियू भी आपको कैसा लगा अच्छा है ओकी ठीक है थैंक यू दोस्तों मैंने अपना लांच बोक्स ओपन कर लिया है पास्टा और साथ में घर का बना हुआ वुट एपल का जूस सोरी मैं आपको उन भाइया से इंटर्ड्यूस करवाना भूल गया जो मास्क में थे जिनोंने टेलेग उनका नाम है निखिल उन्होंने रिसेंटली जोइन किया है हमारे ओफिस के सारे स्टाफ सारे मेंबर्स बहुती अच्छे हैं बहुती फ्रेंडली है तो आपको आज का रिव्यू कैसा लगा जुरू बताईएगा देखिए मेरे ओफिस में टीवी भी है लेकिन मैं टीवी नहीं देखता क्योंकि मैं अपने काम पर ध्यान देता हूं तो चलिए दिखाता हूं मेरा काम क्या है यहां पर मैंने अलग से एक फोन ले रखा है तो मैं वो फोन यूज करता हूं कभी कुछ पोस्ट कर लेता हूं उस फोन से कभी चैस सुडोकू और अभी मैं खेल रहा पांच बजने वाली है और फाइनली मेरी ड्यूटी खतन कुछ दोस्टों से मिलवाना रहे गया क्यूंकि उनकी ड्यूटी अभी स्टार्ट हूई है अभी इस ताइम ढूप निकली हूई है तो अभी देखे कहनी सकते कि सुबह यहां पर बारिस हूई थी यह पाम ट्रीज लाइन में कितने अच्छे लग रहे हैं वहां देखिए वहां पे है टाज बंजारा होटल दोस्तों ओफिस से आने के बाद बैस हो गया चार पाच घंटे और अब डिनर टाइम हो गया है लंच मैंने आकर किया ने स्किप कर दिया बस ओफिस में जो खाना लेके गया था वो काफी यमी था और इसके साथ आज मुझे व्लोग करने में बहुत अच्छा लगा रिव्यू करने में बहुत मज़ा आया हालंकि मुझे लगा था कि सिर्फ एक महीं हूँ जिसे वो बिस्किट इतना पसंद नहीं आया पर ऐसी बात नहीं है और दूसरा अब मैं अपने रू ब्राउनी की रेसिपी पोस्ट करूँगा क्योंकि जो मेरा फर्स्ट व्लोग था काफी लोगों ने रिक्वेस्ट की कि मैं ब्राउनी की रेसिपी पोस्ट करूँ लेकिन सॉरी आज मैं ब्राउनी की रेसिपी नहीं पोस्ट कर पाया अभी मैं काफी ठक गया मुझे अभी भी नीद आ रही है तो बस यी कॉमेंट्स करके और थोड़ा सा आज की व्लोग का एडिटिंग करके फिर मैं सौँगा लेकिन कल मैं पूरी कोशिश करूँगा ब्राउनी की रेसिपी पोस्ट कर सकूँ और इंस्टाग्राम की भी जो पोस्ट बहुत टिनों से पैंडिंग है वो भी मैं कंप्लीट कर सकूँ कल पूरी कोशिश करूँगा अभी मैं रूम से बाहर आया हूँ अपनी किचन एरिया की लाइट को स्विच्च ओफ करने साथ में फैन को ओन करने यहां पे मैंने खाना खाने के बाद अपनी किचन की ग्लास कंटेनर्स और ग्लासेज और जो चलो एक काम टो हो गया तो बस अभी इनको इस तरह से मैंने रखा हुआ है एक बार के लिए इनको पलत भी दिया ताकि जो भी पानी है वो सारा निकल जाए और अब मैं यहां पे फैन ओन कर दूंगा लेकिन लाइट स्विच ओफ कर दूंगा और मॉर्निंग में इने ठीक स रखतेंगे अल्मीरा में और जिन इसे समान रखना रखतेंगे फ्रेंट आज की इस new व्लौ में जिसका रिव्यों कर दो है ना लोगो से तो प्ER आप जरू बतायाएगा कि आप लोगों को फुर विश्कुत कैसा लगता है और एक व्लूग आपको अच्छा लगा यह तो अभी मैं इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप करता हूँ और पूरी कोशिस करूँगा रोज सुबै नो बजे एक वीडियो पोस्ट कर सकूँ बाइ फ्रेंड्स टेक केर गुड़ नाइट